तो मेरा नाम है Saikat, आप देख रहे हैं Tech Rack. तो चलिए शुरू करते हैं। तो यार आज के वीडियो में हम लोग एक कॉम्पोजिट डेटा टाइप जो है python में लिस्ट, उसके बारे में देखने वाले हैं। और लिस्ट बेसिकली बहुत सारे डेटा टाइप्स में से एक है जिसमें आप डिफरेंट टाइप्स के वैल्यूज़ को स्टोर कर सकते हैं, मतलब डिफरेंट प्रिमिटिव डेटा टाइप्स के वैल्यूज़ को आप एक साथ स्टोर कर सकते हैं। और ये जो डेटा टाइप है इसको अदर प्रोग्रामिंग लैंग्वेज में कॉमनली एरे के नाम से जाना जाता है। और ठीक है, तो ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करते, चलते हैं अपने कंप्यूटर स्क्रीन पे और देखते हैं आज हम लोग क्या सीखने वाले हैं। तो यहाँ पर देखिए मैं गया अपने कंप्यूटर स्क्रीन पे, और मैं कंप्यूटर स्क्रीन में आने के बाद मैंने यहाँ पर देखिए fourth py fourth class dot py नाम के एक फ़ाइल खोल लिया है। और इस फाइल में मैं सबसे पहले एक एरे बना लेता हूँ। सॉरी, यहाँ पर मैं लिस्ट बना लेता हूँ। एरे और लिस्ट में आज इंटरचेंजेबली यूज़ करूँगा। इसका मतलब ये नहीं है कि आप कुछ अलग ही समझ लो, ये दोनों एक ही चीज़ होते हैं। मैं बस इंटरचेंजेबली इन सबको यूज़ कर रहा हूँ। तो यहाँ पर मैं सबसे पहले एक एरे बना देता हूँ, और वो बनाने के बाद मैं सबसे पहले आपको एक प्रॉपर्टी दिखा, दिखाना चाहता हूँ एरे का या फिर लिस्ट का, जो भी बोलेंगे, कि वो म्यूटेबल होता है। म्यूटेबल का मतलब क्या होता है कि उसके अंदर कुछ जो एलिमेंट्स होते हैं वो एलिमेंट्स को आप आ, मतलब चेंज कर सकते हैं अपने मन से। तो एक बार डिफाइन करने के बाद तो क्या करेंगे, हम यहाँ पर ए टू को ले लेंगे। यहाँ पर जो इंडेक्सिंग होता है वो ज़ीरो इंडेक्स ज़ीरो इंडेक्स इंडेक्सिंग जो है वो मेथड फॉलो करता है। इसका मतलब क्या है कि इसका जो इंडेक्सिंग स्टार्ट होगा वो ज़ीरो से स्टार्ट होगा। इसका मतलब क्या है कि वन का इंडेक्स यहाँ पर ज़ीरो है, टू का इंडेक्स यहाँ पर वन है और थ्री का इंडेक्स यहाँ पर टू है। यहाँ पर वन का इंडेक्स वन नहीं है, यहाँ पर वन का इंडेक्स ज़ीरो है और हेंस फोर्थ it follows. तो ऐसे आपका इंडेक्सिंग होता है। हर एक प्रोग्रामिंग लैंग्वेज में ये कॉन्सेप्ट है, ये python में कुछ नया नहीं है। तो यहाँ पर मैं अगर ए टू लिखता हूँ, ए टू का मतलब इसका थ्री वाला एलिमेंट को मैं टारगेट कर रहा हूँ और मैं इसको चेंज कर देता हूँ फोर में। और यहाँ पर अगर मैं इस चीज़ को भी प्रिंट करता हूँ, प्रिंट ए मैं लगा रहा हूँ और मैं अगर इसको रन कर रहा हूँ, देखिए आपका वन टू फोर ये आ रहा है। तो ठीक है, ये ये हमने ये है कि म्यूटेड म्यूटेबल है ये एलिमेंट्स, ये हमने देख लिया। ट्यूपल नाम का ही डेटा टाइप होता है कॉम्पोजिट, python में वो भी है, और उसमें जो डेटा होता है वो म्यूटेबल नहीं होता, वो हम लोग किसी नेक्स्ट क्लास में देखेंगे, आज हम लोग यही देखते हैं। तो उसके बाद हम लोग दो जो टाइप्स है python का वो देखने वाले, मतलब दो functions देखने वाले हैं लिस्ट का। सबसे पहला फंक्शन है अपेंड। तो अपेंड समझने के लिए मैं यहाँ पर फिर से एक एरे बना लेता हूँ, वन टू थ्री, और इस एरे को, इस एरे के साथ मैं अगर अपेंड फोर कर दूंगा तो हाँ आपने सही सोचा, लास्ट में फोर ऐड हो जाएगा। अगर आपने नहीं सोचा यार फिर भी ठीक है, लास्ट में आपको फोर ऐड हो जाएगा। तो ये अपेंड क्या करता है कि आपका जो एरे है उसके आखिर में एक और नंबर या फिर एक और एलिमेंट ऐड कर देता है। और इसी के कॉन्ट्रारी में एक्सटेंड्स क्या करता है कि अगर आपको एक से ज़्यादा एलिमेंट्स एंटर करने हैं उसके लिए आपको एक्सटेंड, अब उसके लिए आप एक्सटेंड्स यूज़ करते हैं। फॉर एग्जांपल यहाँ पर आप अगर लिखेंगे ए डॉट एक्सटेंड्स और यहाँ पर आप ब्रैकेट में लिखेंगे one two three, one two three नहीं लिखते हैं यार, यहाँ पर लिखते हैं थ्री फोर फाइव। ये मैं अगर इसके आखिर में ऐड करना चाहता हूँ तो उसके लिए हम एक्सटेंड्स यूज़ करेंगे। एक्सटेंड्स नहीं, सॉरी एक्सटेंड होता है ये। और फिर हम लोग यहाँ से अगर इसको रन करेंगे, देखिए one two three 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 एक बार था और फिर से मैंने एक बार थ्री ऐड कर दिया था, इसीलिए one two three three four five आ रहा है आपका। तो बस यही दो था। और उसके बाद हम लोग देखते हैं इंसर्ट एक फंक्शन होता है लिस्ट में, जो इंसर्ट क्या करता है कि एक पर्टिकुलर, अगर आपको आखिर में ऐड नहीं करना है, आपको बीच में कहीं ऐड करना है या फिर आपको स्टार्टिंग में ऐड करना है, तो उसके लिए आपको इंसर्ट यूज़ करना पड़ेगा। फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पर एक एरे ले लेता हूँ, लिस्ट ले लेता हूँ, चलिए कुछ भी आप बोलिए फ़र्क नहीं पड़ता, ठीक है। और यहाँ पर मैं अगर लिखता हूँ इंसर्ट, और लिखने के बाद यहाँ पर आपको सबसे पहले इंडेक्स देना पड़ेगा। दे, देखिए यहाँ पर अगर आप कोई आईडी यूज़ कर रहे हैं, आईडी या फिर आप टेक्स्ट एडिटर यूज़ कर रहे हैं, तो वहाँ पर आपको बोल भी देगा कि आपको सबसे पहले क्या एंटर करना है। पहले आपको जो इंडेक्स है वो एंटर करना है जो आपका इंट वैल्यू होगा, उसके बाद आपको ऑब्जेक्ट एंटर करना है। तो मैं पहले यहाँ पर इंडेक्स एंटर कर लेता हूँ। फॉर एग्जांपल मैं चाहता हूँ कि जो ये थ्री है इसके पहले आ जाए, तो इसके पहले आने का मतलब क्या होता है कि थ्री, थ्री का जो पोजीशन है उसी पे आप उसको आना है। तो उसके लिए मैं क्या यूज़ करूँगा, टू जो इंडेक्स है वो है, और वहाँ पर मैं एंटर करना चाहता हूँ फाइव को, और मैं यहाँ पर प्रिंट कर देता हूँ ये को, और यहाँ पर मैं अगर रन करता हूँ, देखिए फाइव जो थ्री के पोजीशन था वहाँ पर आ गया, और थ्री और फोर एक एलिमेंट करके राइट में शिफ्ट हो गया। तो यही इंसर्ट का, इंसर्ट, इंसर्ट यूज़ करने से यही करना होता है। और उसके बाद हम लोग देखते हैं आ, क्या आज हम लोग उसके बाद देखने वाले हैं सॉर्ट और रिवर्स। तो सॉर्ट और रिवर्स क्या करता है कि आपका जो एरे है उसको सॉर्ट करता है और उसको रिवर्स करता है। इसका मतलब क्या है कि फॉर एग्जांपल ये जो एरे है इसी को मैं आपको सॉर्ट करके दिखा देता हूँ। फॉर एग्जांपल मैंने यहाँ पर टू, टू को मतलब फाइव को टू सेकंड पोजीशन में एंटर किया, देखिए ये एरे जो है वो अभी ये है वन टू फाइव थ्री फोर। तो इसको अगर मैं सॉर्ट करना चाहता हूँ, सॉर्ट मतलब क्या होता है कि एरे को अगर मैं असेंडिंग या फिर डिसेंडिंग ऑर्डर में रखना चाहता हूँ, उसके लिए मैं यहाँ पर सीधा कमांड लगाऊंगा array dot sort. Array dot sort क्या करता है कि आपके असेंडिंग ऑर्डर में उसको अलाइन कर देता है। देखिए यहाँ पर मैं इसको रन करता हूँ, देखिए one two three four five आ रहा है, तो इसको इसने करेक्ट ऑर्डर में अलाइन कर दिया। और उसके बाद मैं अगर यहाँ पर एरे डॉट सॉर्ट और यहाँ पर मैं अगर लगाऊंगा रिवर्स इक्वल टू ट्रू, तो ये रिवर्स में सॉर्ट कर देगा इसको। तो देखिए मैं इसको फिर से रन करता हूँ, देखिए इसने इसको रिवर्स में सॉर्ट कर दिया, डिसेंडिंग ऑर्डर में सॉर्ट कर दिया। ठीक है, ये सॉर्ट फंक्शन आपको समझ में आ गया। और उसके बाद सेकंड फंक्शन हमने जो देखा था वो क्या था, रिवर्स। तो रिवर्स क्या करता है कि आपका जो एरे है उसको बस रिवर्स में घुमा देता है। तो मैं यहाँ पर ए डॉट रिवर्स अगर करता हूँ और इस ये कोई पैरामीटर नहीं लेता, देखिए इसने जो फोर थ्री, फोर थ्री मतलब one two five three four ऐसा ही था ना, तो उसने four three five two one ऐसा कर दिया होगा, four three five two one. देखिए इसने इसको कन्वर्ट कर दिया। तो बस यही था। उसके बाद रिवर्स के बाद हम लोग देखते हैं कि आप एरे में और किस किस तरीके से एलिमेंट्स ऐड कर सकते हैं। तो उसके लिए मैं आपको यहाँ पर दिखाता हूँ। एरे हमारे पास फॉर एग्जांपल ये है, और यहाँ पर मैं अगर चाहता हूँ कि मैं और एक एलिमेंट एंटर करूँ आखिर में, जो हम लोग वैसे अपेंड से भी कर सकते हैं, वही रिकमेंडेड मेथड है, लेकिन ऐसे भी हम लोग कर सकते हैं कि a equal to A plus, और यहाँ पर ब्रैकेट के अंदर अगर मैं फाइव लिखता हूँ, देखिए ये भी आखिर में एंटर हो जाएगा। देखिए फाइव इसके आखिर में एंटर हो गया। तो ये भी आप कर सकते हैं। और, और एक चीज़ है कि अगर आप एरे को डुप्लीकेट करना चाहते हैं, फॉर एग्जांपल अगर आप ऐसा एक एरे चाहते हैं जो वन का ही डुप्लीकेट हो लेकिन टू टाइम्स, फॉर एग्जांपल आप ऐसा एरे चाहते हैं कि वन का वैल्यू हो जाए वन टू थ्री फोर और एक बार वन टू थ्री फोर, ऐसा अगर आप चाहते हैं तो उसके लिए आप सीधा यहाँ पर कमांड लगाएंगे one is equal one equal to one into और जितने बार आप चाहते हैं, फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पर टू दो बार चाहता हूँ तो यहाँ पर मैं टू लगाता हूँ और मैं यहाँ पर देखिए इसको रन करता हूँ, देखिए one two three four one two three four दो बार आपका आ गया। तो ये बेसिकली वही करता है कि आपका जो एरे है उसको एक्सटेंड कर देता है अपने आप पे और एक बार, या फिर अपने आप पे और एक बार नहीं, जितना बार आप बोलेंगे उतना बार। तो ये बेसिकली इसका काम होता है। और ठीक है, उसके बाद हम लोग देखते हैं स्लाइसिंग। तो स्लाइसिंग एक बहुत ही इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है, तो उसके लिए हम लोग को थोड़ा बड़ा एरे लेना पड़ेगा। यहाँ पर मैं एक छोटा five six seven eight nine ten, ठीक है, हमने एक बड़ा एरे ले लिया दस एलिमेंट्स का। और अभी मैं आपको दिखाता हूँ स्लाइसिंग क्या होता है। स्लाइसिंग मतलब क्या होता है कि आप जैसे फॉर एग्जांपल आप एक एरे में सब एरे निकालते थे, वही चीज़ यहाँ पर स्लाइसिंग होता है। फॉर एग्जांपल यहाँ पर मैं अगर लिखता हूँ कि ए वन से थ्री तक, अच्छा आपको यहाँ पर एक चीज़ ध्यान रखना पड़ेगा कि ये जो वन और थ्री है ये इंडेक्सेस है और बीच में आपको कोलन लगाना है। और ये जो वन होता है ये होता है पहला इंडेक्स जो आपका एक्सक्लूडेड रहता है, और थ्री होता है आपका आखिरी वाला इंडेक्स जो आपका इंक्लूडेड, सॉरी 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 मैंने गलत कह दिया, जो फर्स्ट वाला इंडेक्स है वन वो आपका इंक्लूडेड रहता है और आपका जो थ्री है वो आपका एक्सक्लूडेड रहता है।
इसका मतलब क्या है कि आपको वन से ये एरे स्टार्ट होगा और आपका थ्री जो एलिमेंट है उसके पहले ख़त्म हो जाएगा। मतलब कौन कौन सा एलिमेंट ये लेगा, वन और टू वाला। वन और टू मतलब टू और थ्री वाला। तो यहाँ पर हम रन करके देखते हैं, ठीक है। हम इसको दूसरे किसी में स्टोर कर लेते हैं, बी एक दूसरा लिस्ट बना लेते हैं, उसमें स्टोर कर देते हैं और प्रिंट करते हैं हम बी को और देखते हैं बी में क्या वैल्यू आया है। हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं यहाँ पर टू और थ्री आएगा, देखिए टू और थ्री आ गया। अभी अगर आप चाहते हैं कि पहले से मतलब एकदम स्टार्टिंग से आपका पूरा एरे आ जाए तो उसके लिए आपको क्या लगाना पड़ेगा कि यहाँ पर आपको ब्लैंक देना है। ब्लैंक देने का मतलब क्या होता है, यहाँ पर बाय डिफ़ॉल्ट ये ले लेता है कि ज़ीरो से आप स्टार्ट करना चाहते हैं और आप थ्री तक जाना चाहते हैं। थ्री तक मतलब थ्री तक मतलब आपका जो थ्री जो एलिमेंट है वहाँ तक आपका जाएगा, जो फोर है उसका इंडेक्स थ्री है वो एक्सक्लूडेड रहेगा। इसका मतलब क्या है कि आपका थ्री तक जाएगा। तो यहाँ पर मैं इसको रन करता हूँ, देखिए वन टू और थ्री आ गया आपका। इसका अगर आप उल्टा चाहते हैं, फॉर एग्जांपल अगर आप चाहते हैं कि इसका जो एलिमेंट है वो आपका टू से स्टार्ट हो और आखिर तक जाए, तो उसके लिए आपको टू और उसके बाद कोलन, उसके बाद ब्लैंक देके, आप ब्लैंक नहीं देना है, उसके बाद आपको अब बस जो स्क्वायर ब्रैकेट्स है उसको क्लोज कर दीजिए और यहाँ से आप रन कर दीजिए। देखिए टू मतलब जो सेकेंड जो इंडेक्स है one zero one two, second index मतलब थ्री, थ्री से आपके देखिए आखिर तक आपका आ रहा है। तो ये हुआ। उसके बाद और एक सिंटैक्स होता है इसका कि आप यहाँ पे स्टेप्स इंक्लूड कर सकते हैं। स्टेप्स मतलब क्या है, फॉर एग्जांपल मैं चाहता हूँ कि ये पूरा एरे आए लेकिन वो दो के स्टेप्स में आए। दो के स्टेप्स में मतलब क्या है कि आपका अगर वन आए, आए, आया है एरे में तो आपका टू नहीं आना चाहिए, थ्री आना चाहिए। तो उसके लिए आपको क्या लगाना पड़ेगा, दो कॉलन आप लगा दीजिए। दो कॉलन लगाने के बाद यहाँ पर आप लिख दीजिए टू। तो इसका मतलब क्या है कि आपने फर्स्ट से आखिर तक आप चाहते हैं और आप टू के स्टेप्स में चाहते हैं, तो या, आ, तो यहाँ पर आपका क्या आना चाहिए, one three five seven nine, ये सब आपका आना चाहिए। तो देखिए वही आ रहा है कि नहीं, one three five seven nine आपका आ गया। तो ऐसे करके आप इसमें स्टेप्स भी इंक्लूड कर सकते हैं। तो ठीक है, स्लाइसिंग में बस इतना ही था। और उसके बाद हम लोग क्या अभी एक बहुत ही इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट देखने वाले हैं जो है लिस्ट कॉम्प्रिहेंशन। तो लिस्ट कॉम्प्रिहेंशन के लिए हम क्या करते हैं, यहाँ पर मैं ए ही एक एरे ले लेता हूँ और यहाँ पर मैं ए को ही प्रिंट करवाऊँगा और सॉरी ए को ही प्रिंट करवाऊँगा और यहाँ पर मैं ले लेता हूँ ए फॉर ए इन, मैं पहले लिख लेता हूँ उसके बाद आपको समझाता हूँ ये है क्या। ए इन रेंज टेन और मैं इसको प्रिंट करवा देता हूँ देखिए इसने टेन जो इंडेक्स है मतलब टेन जो वैल्यू है उसके पहले तक सारे एलिमेंट्स को इसने एक एरे के अंदर घुसा दिया। इसका मतलब क्या है कि एक एरे आप एक वेरिएबल लीजिए जो एरे का रेंज है ज़ीरो से टेन तक। यहाँ पर अगर आप फर्स्ट में कुछ इंक्लूड नहीं करते तो वो बाय डिफ़ॉल्ट ज़ीरो लेता है। तो ज़ीरो से टेन तक, ज़ीरो से टेन तक मतलब क्या है कि आप टेन को इंक्लूड मत कीजिए, नाइन तक आप एक एरे बनाइए और उस एरे को आप ए के अंदर आप रख दीजिए। तो यही इसका मतलब है। तो देखिए यहाँ पर वही आया है zero one two three four five six seven eight nine, ठीक है, पूरा आ गया। तो इसको बोलते हैं लिस्ट कॉम्प्रिहेंशन। लिस्ट कॉम्प्रिहेंशन मतलब क्या है कि आप एक लिस्ट बना रहे हैं एक कंडीशन के ऊपर और उसके लिए आप बहुत सारे फॉर या फिर इफ स्टेटमेंट्स नहीं लगा रहे, आप एक लिस्ट के अंदर ही पूरा चीज़ लिख दे रहे हैं। तो ये, ये जो लिस्ट कॉम्प्रिहेंशन कॉम्प्रिहेंशन है इसको आप फिल्टरिंग के लिए भी यूज़ कर सकते हैं। फिल्टरिंग मतलब क्या है कि अगर आप चाहते हैं कि यहाँ से ये ज़ीरो से टेन तक वही एलिमेंट्स बस आए, यहाँ पर मैं इलेवन कर देता हूँ ताकि टेन भी इंक्लूड हो जाए, जो इवन है, तो उसके लिए आप क्या करेंगे, यहाँ पर आप एक आखिर में इफ़ लगा देंगे बस, if a percentage two equal to equal to zero. Percentage का मतलब मैंने समझा था आपको, मॉड्यूलस होता है। मॉड्यूलस मतलब क्या है कि अगर आप टू से डिवाइड करेंगे तो रिमाइंडर क्या आएगा, तो टू से डिवाइड करने के बाद रिमाइंडर अगर जीरो आता है तो उसका मतलब है कि वो इवन नंबर है। तो मैं यहाँ पर चाहता हूँ कि ज़ीरो से टेन तक जो भी इवन नंबर्स हो उन सब का वही सब बस ए एरे में आए। तो यहाँ पर यहाँ पर ए कंपलसरी नहीं है, इसके लिए मैं यहाँ पर आई लगा देता हूँ, आपको दिखा देता हूँ। देखिए यहाँ पर आप कुछ भी लगा सकते हैं। यहाँ पर बेसिकली आपका जो ये फर्स्ट में आपने यहाँ पर जो आई लगाया है और यहाँ पर जो आई लगाया है ये बस आपका कॉमन होना चाहिए। मतलब यहाँ पर अगर आप ए लगा रहे हैं तो यहाँ पर भी आपको ए लगाना पड़ेगा, यहाँ पर अगर आप आई लगा रहे हैं तो यहाँ पर भी आपको आई लगाना पड़ेगा, यहाँ पर अगर आप Saikat लगा रहे हैं तो यहाँ पर भी आपको Saikat लगाना पड़ेगा। बस यही है और कुछ नहीं। तो यहाँ पर मैं इसको रन करता हूँ, नेम ए ओ, अच्छा अच्छा, यहाँ पर यहाँ पर भी आपको आई लगाना पड़ेगा ना, सॉरी। देखिए ये रन हो गया, zero two four six eight ten, पूरा सारे वैल्यूज आ गए। तो ठीक है, अभी हमने लिस्ट कॉम्प्रिहेंशन और फिल्टरिंग सीख लिया लिस्ट का। तो अभी हम लोग और एक कॉन्सेप्ट देखने वाले हैं जो है कि आप लिस्ट को कॉपी कैसे कर सकते हैं। तो लिस्ट को कॉपी करने के लिए आप दो टेक्निक्स यूज़ कर सकते हैं, या, या तो आप इंपोर्ट कॉपी, एक मॉड्यूल है कॉपी जो आप इंपोर्ट कर सकते हैं और उसके बाद आप कॉपी कर सकते हैं, या फिर मैं दूसरा मेथड भी आपको दिखाऊंगा। फॉर एग्जांपल अगर आप यहाँ पर लिखते हैं one two three और यहाँ पर अगर आप b इक्वल टू ए लिख देंगे तो ये क्या होगा कि क्योंकि ये एक म्यूटेबल ऑब्जेक्ट है इसीलिए इसका एक रेफरेंस स्टोर होगा, ना कि ये वैल्यू स्टोर होगा। रेफरेंस मतलब क्या होता है कि इसका जो एक पॉइंटर है वो यहाँ पर स्टोर हो जाएगा। पॉइंटर मैं आपको अभी तक नहीं समझाया हूँ, और ये जो कॉन्सेप्ट है ये बेसिकली सी या फिर सी प्लस प्लस का कॉन्सेप्ट है, तो ये python में उतना ज़रूरी भी नहीं है। लेकिन आपको ये याद रखना है कि बी इक्वल टू ए लिखने से आपका ये वो इंक्लूडेड नहीं होगा, मतलब वो एक अलग वेरिएबल नहीं होगा। और अगर आप ए में कुछ चेंज करेंगे तो बी में भी वो कॉन्सिक्वेंट चेंज होता रहेगा, तो वो आपको नहीं करना है। यहाँ पर आपको लिखना है A is equal to B is equal to A dot, और उसके बाद डॉट लगाने के बाद आपको यहाँ पर लिखना है कॉपी और सॉरी ए डॉट कॉपी नहीं था, कॉपी डॉट कॉपी था ये, सॉरी यार मैं भी भूल जाता हूँ कभी कभी, हो सकता है इंसान ही हूँ। तो यहाँ पर आपको कॉपी डॉट कॉपी लगाना पड़ेगा, और आप जो, जो भी एलिमेंट कॉपी करना चाहते हैं, मतलब जो भी आइटेबल कॉपी करना चाहते हैं वहाँ पर आपको ये एंटर करना पड़ेगा। तो मैंने यहाँ पर ए एंटर कर दिया, और अभी मैं अगर बी को प्रिंट करूँगा तो ये बी के अंदर ए का पूरा वैल्यू आ गया। देखिए बी, सॉरी यहाँ पर मैंने तो ए ही प्रिंट कर दिया। यहाँ पर मैं अगर बी प्रिंट करता हूँ फिर भी देखिए वन टू थ्री ही आएगा, वन टू थ्री आ गया आपका। लेकिन ये जो कॉपी है, और मैं आपको दूसरा एक मेथड दिखा देता हूँ। यहाँ पर आप डायरेक्ट ये सब ना करके, यहाँ पर अगर आप कॉपी मॉड्यूल से ही काम नहीं करना चाहते तो आप कॉपी मॉड्यूल को यहाँ से हटा दीजिए, और यहाँ से आप डायरेक्ट ये लिख दीजिए A is equal to A और कोलन क्लोज। तो इसका मतलब क्या है कि ए का जो पूरा वैल्यू है वो आप बी के अंदर स्टोर कर दीजिए। ये बेसिकली स्लाइसिंग का ही कॉन्सेप्ट है जिसको हम लोग एक ट्विक करके कॉपी करने के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं। तो ठीक है, देखिए यहाँ पर बी भी आपका आ गया। लेकिन इसमें प्रॉब्लम क्या है कि यहाँ पर अगर आप नेस्टेड एलिमेंट्स लगाएंगे, फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पर एक नेस्टेड एलिमेंट लगा देता हूँ फोर कॉमा फाइव, और इसको मैं अगर अभी रन करता हूँ, देखिए ये अभी अभी कॉपी तो हो गया, लेकिन यहाँ पर अगर आप कुछ एडिट करेंगे तो वो एडिट नहीं होता है। तो उसके लिए आपको आ, जो कॉपी मॉड्यूल है वो आपको इंपोर्ट करना ही पड़ेगा। अगर आप नेस्टेड लिस्ट कॉपी करते हैं, अगर आप नेस्टेड लिस्ट नहीं कॉपी करते तो यहाँ पर आप डायरेक्ट ये भी लिख दीजिए तो काम चल जाएगा। तो उसके लिए आपको क्या लिखना पड़ेगा, कॉपी डॉट कॉपी लिखने से अभी आपका नहीं होगा, कॉपी डॉट डीप कॉपी आपको लिखना पड़ेगा, डीप कॉपी, और उसके बाद आप जो आइटरेबल है वो एंटर कर दीजिए ए। देखिए अभी आपका रन कीजिए, देखिए ये आ गया। और यहाँ पर अगर आप कुछ चेंज भी करते हैं तो वो अभी काम करेगा। तो ये बेसिकली लिस्ट को कॉपी करने के कुछ मेथड्स थे। ठीक है, अभी हम चलते हैं अपने जो लास्ट सेगमेंट है वो है कि आप एक जो सॉर्टेड एरे है उसके अंदर आप एक अगर एलिमेंट को एंटर करवाना चाहते हैं और आपको नहीं पता कि वो एलिमेंट कहाँ जाएगा। फॉर एग्जांपल आपने एक बहुत बड़ा एरे है जिसको आपने सॉर्ट करके रखा है। फॉर एग्जांपल आपने वन से हंड्रेड तक पूरा एक एरे ले लिया। फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पर एक लिस्ट कॉम्प्रिहेंशन यूज़ करके वो ले भी लेता हूँ, I for I in range one से हंड्रेड तक मैं लेता हूँ, ठीक है, वन से हंड्रेड वन तक मैंने ले लिया। क्यों? क्योंकि लास्ट एलिमेंट इंक्लूड नहीं होता है। देखिए मैं अगर यहाँ पर प्रिंट ए करता हूँ और इसको मैं रन करता हूँ, देखिए यहाँ पर एक पूरा एक बहुत बड़ा एरे है जो अभी बन गया है। तो ये एक सॉर्टेड एरे है और इसके अंदर आपको कहीं पर एक वैल्यू को इंक्लूड करना है, लेकिन आपको नहीं पता कि वो जो वैल्यू है वो कहाँ पर इंक्लूड होगा, मतलब किस पोजीशन में आपको इंक्लूड होने से ये जो इसका जो सॉर्टिंग जो है ये सॉर्टिंग आपका ख़राब नहीं होगा। मतलब अगर आप उस एलिमेंट को एंटर भी करेंगे तो ये जो सॉर्टेड पार्ट है ये ख़राब नहीं होगा। तो इसके लिए अभी यहाँ पर देखिए one two three four five मतलब सारे एलिमेंट्स तो यहाँ पर है, इसीलिए मैं यहाँ पर ये चीज़ अभी नहीं दिखा सकता। मैं यहाँ पर एक छोटा एरे लेके आपको दिखा देता हूँ, लेकिन आपको कॉन्सेप्ट समझ में आ जाएगा, वही कॉन्सेप्ट है आपका। यहाँ पर एक छोटा एलिमेंट ले लेता हूँ, वन टू थ्री और वन टू और फोर ले लेता हूँ। तो बीच में फॉर एग्जांपल आपको थ्री इंक्लूड करना है और बीच में थ्री इंक्लूड करने के लिए आप यहाँ पर डायरेक्ट आप अगर ऊपर जाएंगे और आप अगर आप इंक्लूड करेंगे तो आपको पता होना चाहिए कि कौन सा पोजीशन में इंक्लूड करना है। अगर आपको नहीं पता तो आप यहाँ पर डायरेक्ट लिखेंगे इंपोर्ट, आपको यहाँ पर भी एक मॉड्यूल इंक्लूड इंपोर्ट करना पड़ेगा जिसका नाम है बाइसेक्ट। और बाइसेक्ट इंपोर्ट करने के बाद यहाँ पर आप लिखेंगे बाइसेक्ट, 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 फिर क्या था, बाइसेक्ट डॉट डॉट इंसर्ट, या आपको ये, ये यूज़ करना है बाइसेक्ट डॉट इंसर्ट। और उसके बाद आपको यहाँ पर इंटर कर देना है कि कौन सा आइटरेबल आप यूज़ करना चाहते हैं। मैं यहाँ पर आइटरेबल यूज़ करना चाहता हूँ ए, और उसके बाद आपको नेक्स्ट पैरामीटर पास करना है कि आपको कौन सा वैल्यू एंटर करवाना है, थ्री। और मैं यहाँ पर एंटर दबा देता हूँ और फिर मैं अगर प्रिंट करता हूँ देखिए ए को, तो आप देखिएगा उस वजह से इंसर्ट नहीं होता, इंसॉर्ट होता है ये, इंसॉर्ट। देखिए इसने टू को एकदम करेक्ट पोजीशन में इंसर्ट कर दिया। यहाँ पर थ्री जो है, सॉरी थ्री को इसने एकदम करेक्ट पोजीशन में इंसर्ट कर दिया टू और फोर के बीच में। तो इसके लिए ये यूज़ किया जाता है। तो बस आज का वीडियो इतना ही था। चलिए हम नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे सेट्स, जो एक बहुत ही इंपॉर्टेंट डेटा टाइप है, कंपोजिट डेटा टाइप है python में, और वो हम लोग नेक्स्ट क्लास में देखने वाले हैं। तो आज के लिए इतना ही था। चलिए बाय बाय, थैंक यू।